प्रिय विद्यार्थी, आज के family डिस्क्रिप्शन ऑफ पामी, जिसे ARECACEAE के नाम से भी जाना जाता है, आ, के क्लास में आप लोग का स्वागत है। देखिए, पामी के नाम से सामान्य तौर पे लंबे समय तक यह प्रचलित रहा, लेकिन लॉ ऑफ बोटेनिकल नोमेनक्लेचर के यह अनुरूप न होने की वजह से इसका दूसरा नाम ARECACEAE रखा गया। और ARECACEAE जो नाम रखा गया, इसके साथ पामी भी चले तो कोई मतलब नुकसान नहीं है, कोई गलत नहीं माना जाएगा, क्योंकि यह नॉमिना कंजर्वेंडा के द्वारा कंजर्व है। नॉमिना जेनेरिका कंजर्वेंडा के द्वारा बोटेनिकल नोमेनक्लेचर का यह एक रूल है जिसके अंदर भी वाइड यूजेज वाले इस तरह के चीज़ों को यूज किया जा सकता है। पर आपको ARECACEAE के नाम से ही पामी को जानना चाहिए, लिखना चाहिए। ARECACEAE जो family है, इसका टाइप जेनेरा एरिका है, ठीक है। तो देखिए, यहाँ नाम एक लिखा हुआ है एरिका कैटेचू और एरिका palm, ए, एरिका palm के नाम से यह प्लांट भी बना हुआ है। तो ये इसका टाइप जीनस है, ठीक है। अब हम लोग इस family से परिचित होने का प्रयास करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले पामी या ARECACEAE जो है, इसके 217 जेनेरा और 2500 स्पीसीज वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूशन के हैं की जानकारी विज्ञान को है। पर हिंदुस्तान से 28 जेनेरा और 93 स्पीसीज को रिपोर्ट किया गया है। और उसके जो फैमिलियर नाम्स हैं, हम आप सब जानते हैं। पहले आप देखिए कोकोनट, नारियल, नारियल इसी परिवार का सदस्य है। फिर Khajur, डेट palm भी कहा जाता है, यह भी इसका सदस्य है। फिर सुपारी जो पान के पत्ते में लगाया जाता है और दिया जाता है, तो यह सुपारी भी इसी परिवार का है। और एक चीज़ है ताड़ी, यहाँ तारी लिखा गया है। ताड़ी भी, तारी, ताड़ी या टोडी, ऐसे जो ये नाम है, तो एक बहुत लंबा और कैनोपी ऊपर में वाला palm होता है, जिस पे कट मार्क करके एक फर्मेंटेड लीकर रहता है, वो पीने के काम में आता है, उसे ताड़ी के नाम से जाना जाता है। तो यह आप लोगों ने देखा होगा, जगह-जगह बिकता है ये। तो ये इस प्रकार से, और जब बिहार में शराबबंदी हुई तो यह ताड़ी का प्रचलन बहुत बढ़ गया था। तो ये इसके कुछ कॉमन प्लांट हैं। अच्छा, इसकी एक और विशेषता है, देखिए, जब आप अपने कॉलेज में जाइएगा तो ग्यारह बड़े-बड़े बोटल palm के वृक्ष यहाँ से वहाँ तक लगे हुए हैं, गेट नंबर वन से गेट नंबर टू के आगे तक, केमिस्ट्री का ब्लॉक जहाँ तक है वहाँ तक, आ, करीब पाँच-पाँच मीटर के अंतराल पे ग्यारह प्लांट, पाँच-पाँच दस-दस मीटर के अंतराल पे ग्यारह प्लांट लगे हैं। वहाँ से हम लोग रोज़ गुजरते हैं, वह भी पामी का सदस्य है। अब बोटेनिकल गार्डन के किनारे में जब देखिएगा जहाँ हैंड पाइप है, तो वहाँ पर जो प्लांट रोड के किनारे लगाया गया है, वहाँ से जनरेटर रूम तक, उसमें है नारियल, सुपारी, नारियल, नारियल, सुपारी। तो दो नारियल का पेड़ लगा है और दो सुपारी का लगा है। अभी वो बहुत बड़े नहीं हैं, लेकिन वो ह्यूमन हाइट के बराबर हैं, तो वो स्पष्ट होते हैं। तो ये तो अपने कॉलेज में हमने दिखाया। अब यदि आप मोहद्दीपुर वाला जो रोड है उस पर जाइए, तो जो भी दुकानदार वहाँ बैठा होगा पेड़ पौधा को लेके, वो सारे नाना प्रकार के palm रखे रहते हैं वहाँ पे, चाहे वह फिश टेल palm हो, चाहे वह फॉक्स टेल palm हो। हाँ, ये, ये और याद देख आया कि आपका जो दूसरा वाला गेट है वहाँ पर एक फॉक्स टेल palm का भी प्लांट लगा हुआ है, गेट से सटा हुआ।
तो वहाँ पर अनेक प्रकार के palm अपने ब्यूटी के लिए जाना जाता है। इसकी पत्तियों में तरह तरह का कटिंग होता है, वेरिएशंस होते हैं और उन सारे दुकानों पे दसियों प्रकार का palm आपको देखने को मिल जाएगा। चाहे वह रेक्सोना palm हो, चाहे वह फिशटेल palm हो, चाहे वह रिवाल्वर palm हो, तो अनेक प्रकार के palm आपको वहाँ, चाहे फॉक्सटेल palm हो, हर प्रकार के palm. कार्डबोर्ड palm एक कहा जाता है, वह भी वहाँ पर है। तो इस प्रकार से अनेक palm अपने नेचुरल ग्रेसफुल जो ये अपना एक ट्री की तरह लंबा स्टेम, कोई ब्रांचिंग नहीं, और crown of foliage at the top, ठीक है। तो ये कहीं जगह भी नहीं घेरता है, इसलिए स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में अंग्रेज़ों के ज़माने से ये लगाया जा रहा है। ये आपको देखने को बड़ी सरलता से मिल जाएगा, आपको थोड़ा दिमाग पे जोर देना होगा। तो ये palm है। ये इतनी जानकारियों के बाद हाँ, अब हम लोग थोड़ा तस्वीर के माध्यम से देखा जाए। ये देखिए दाहिने तरफ ये जो छोटे छोटे दाने जैसा इतने बड़े गुच्छे में लगा है, यह क्या है? खजूर है। यह खजूर अरब वर्ल्ड में तो बहुत इस्तेमाल होता है, ठीक है ना। जहाँ पेड़ नहीं होता है, रेतीला जगह होता है, शुष्क प्रदेश होता है, वहाँ palm और विशेष तौर से खजूर खूब होता है। तो ठीक है, ये वहाँ होता भी है और ये वहाँ इस्तेमाल भी करते हैं लोग। हमारे यहाँ भी लोग करते हैं। और डायबिटीज़ के जो मरीज़ होते हैं उन्हें मीठा खाने का मन हो तो ये खजूर खाइए तो उस पर असर नहीं करेगा। तो ये हो गया खजूर। और ये बीच वाला ये प्लांट जो है, इसमें ये नारियल लगा हुआ है, कोकोनट। यह भी आप लोग जानते हैं। अब इसमें क्या बोलना है, नारियल कई तरह से इस्तेमाल होता है, पूजा पाठ में जो इस्तेमाल होता है आपने देखा ही है। और नारियल के बुरादे का लड्डू बनता है। और साउथ इंडिया में चलिएगा तो हर चीज़ में नारियल, नारियल का बुरादा, नारियल का चटनी, जो भी चीज़ लीजिएगा, चूँकि वहाँ वही होता है ज़्यादा मात्रा में, तो उसी का बनता है। अच्छा, खजूर जो आपने देखा होगा वो दो तरह का होता है, एक टैन रेड रहता है और दूसरा येलोइश रहता है। तो यहाँ ये नीचे वाला जो पौधा है यह येलो खजूर वाला है, ठीक है। अब इसके बगल में ये जो पौधा लगा है, यही ये जो पौधा लगा है, ये आपका ताड़ी का पौधा है। बोरेसस इसके नाम से जाना जाता है। और ये देखिए एरिका palm है। और ये नीचे वाला यही बोटल palm है, हायोफोर्बे लेजिनिकॉलिस, हायोफोर्बे लेजिनिकॉलिस। यही जो दो गेट मैं बताया, दो गेट के सामने बड़े-बड़े palm के पेड़ बहुत पुराने बड़े-बड़े एकदम लगे हुए हैं, ग्यारह कम से कम है, तो यही बोटल palm है। तो इस प्रकार हमने देखा खजूर, देखा हमने कोकोनट नारियल, देखा हमने एरिका palm, देखा हमने सुपारी, देखा हमने खजूर। तो ये कुछ इसके प्लांट हैं जिसके बारे में हम आप सभी जानते हैं। और ये कहा जा सकता है कि now we are familiar with the family ARECACEAE या कोकोनट या एरिका सुपारी परिवार का है। देखिए कुछ नाम यहाँ दिए हैं, कोकोनट कोकस नुसिफेरा और डेट palm या खजूर फोइनिक्स सिल्वेस्ट्रिस या फोइनिक्स डैक्टिलिफेरा। ये क्या है? फोइनिक्स डैक्टिलिफेरा, खजूर मतलब फोइनिक्स डैक्टिलिफेरा। और उसके बाद बोरेसस फ्लेबेलिफर, यह है ताड़ी। कैलामस टेनुइस, इससे फाइबर प्राप्त होता है। और कोपरनीसिया, कोपरनेसिया सेरिफेरा, यह गम देता है। तो ये कुछ नाम भी यहाँ हो गए। तो अब इस प्रकार से नारियल, खजूर और सुपारी के परिवार को हम लोग पूर्व परिचित हो गए। अब इसके बारे में आगे देखा जाए, इसका सिस्टमेटिक पोजीशन है, इसका वर्गीकरण यहाँ दिया हुआ है। अब यहाँ आपको ये बात ध्यान देना है कि पहले मैं बताता था प्लांट किंगडम, ठीक है ना, प्लेनेटी, सेल वाल रिजिड। अब यह काम आपको करना है, आप देखें और जिस अंदाज में मैंने आपको पुराने सात आठ family पढ़ाते समय नौ family मैं आपको डिटेल डिस्क्रिप्शन बता चुका हूँ, उन नौ फैमिलीज में जो आपको बताया गया है क्लासिफिकेशन का, उसके पैटर्न पे क्लासिफिकेशन आप लिख के भेजेंगे व्हाट्सएप ग्रुप पर, यह आपका क्वेश्चन नंबर वन होगा। ठीक है। यह मोनोकाट है कैल्सीफ्लोरे में, एरिकेल्स इसका आर्डर है और ARECACEAE इसका family है। अब देखिए यहाँ इसके मेल फ्लावर दिखाए गए हैं और मेल फ्लावर का एलएस है। अब देखिए यहाँ पर मेल फ्लावर का एक पार्ट है स्टेमिनल ट्यूब। यहाँ पे स्टेमिनल ट्यूब किस प्रकार से बना है लोअर लेवल पर फ्यूजन की वजह से, यह चीज़ दिखाया गया है। यह फीमेल फ्लावर है बाएं तरफ और उसके बगल में एलएस ऑफ फीमेल फ्लावर है। यह इसका लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन आपको दिखाया गया है। देखिए ये टीएस ऑफ ओवेरी है, ओवेरी का सेक्शन काट के देखा है। देखिए यह फ्रूट एक्चुअली ओवेरी ओव्यूल से बनता है क्या, सीड, और ओवेरी से क्या बनता है, फ्रूट। तो फ्रूट के भी सेक्शन आप काट देते हैं तो उससे भी उसके लॉक्यूल वगैरह का पता चल जाता है, ओवेरी में कितना कार्पेल है, लॉक्यूल कैसे हैं, ये सब चीज़ें उसमें पता चलती है। तो यहाँ पर उसे टीएस ऑफ ओवेरी, और यहाँ पर मेल और फीमेल इन्फ्लोरेसेंस दोनों साथ साथ लगाया गया है। ये छोटे छोटे दाना वाला जो है बाएं तरफ, यह इन्फ्लोरेसेंस है मेल इन्फ्लोरेसेंस, और इधर जो एक गांठ जैसा है ऊपर थोड़ा पत्ता जैसा दिख रहा है, हल्का सा कंपाउंड कंडेंस्ड लीफ, यह जो है यह फीमेल इन्फ्लोरेसेंस है और ये टीएस ऑफ ओवेरी है। ठीक है। अब देखिए ये हम लोग के सामने है कोकोनट फ्रूट और राइप कोकोनट का ये ट्रांसवर्स सेक्शन उसके बगल में, और उसके ठीक नीचे में LS longitudinal section of young plant है और बाएं तरफ नीचे में यंग प्लांट आपको दिखाया गया है कोकोनट का। वही सारी तस्वीरें सम्मिलित एक जगह, male inflorescence, female inflorescence, male flower, female flower, LS of male flower, LS of female flower, staminal tube और टीएस ऑफ ओवेरी।
आइए अब इसके कुछ गुणों के बारे में जानें। हैबिट इसका ट्री है, ट्री भी कैसा tree, unbranched tree and crown of foliage found at the top. Root इसमें एडवेंटिशियस होता है, स्टेम वुडी होते हैं, एरियल होता है, इरेक्ट होता है, सिलिंड्रिकल होता है और सबसे बड़ी खूबी covered with persistent leaf base. जो palm के पत्ते का पेटियोल का जो लीफ बेस है वह स्टेम पर परसिस्टेंट रूप में मौजूद रहता है, तो इनके लीफ बेस परसिस्टेंट होते हैं। तो स्टेम इसका कवर्ड रहेगा किस चीज़ से, persistent leaf base से। लीफ इसका कॉलिन होगा, dense terminal crown at the top, crown at the top जो मैं बता रहा था वही चीज़ है। डेंस टर्मिनल क्राउन बनेगा और एक्स स्टिपुलेट होगा, कंपाउंड होगा लीफ, यूनिपिनेट कंपाउंड होगा, पेटियोलेट होगा, बड़ी बड़ी डंडी रहेगा उसमें, pinne sub sessile, lanceolate entire, glabrous, unicostate and venation parallel, और इसका इन्फ्लोरेसेंस स्पैडिक्स होगा। अब आइए हम लोग देखें इसके फ्लोरल कैरेक्टर को। इन्फ्लोरेसेंस is simple और कंपाउंड, थोड़ा वेरिएशन है। ऊपर में तो एक जनरल बता के आया गया कि स्पैडिक्स इस family में पाया जाता है, तो और भी क्या पाया जाता है ये भी आपके मन में आ सकता है। तो इसमें स्पाइक और ब्रांच पैनिकल यूजुअली ये स्पैडिक्स, सामान्य तौर पे spadix with a woody spathe. Spathe का मतलब आपने बनाना देखा होगा, बनाना में एक लाल रंग का ऐसे जब फूल निकलता है उसी लाल रंग के स्पैथ के अंदर, ठीक है, और, और केले का दाना भी उसके अंदर निकलता है, केला भी उसके अंदर ही निकलता है। तो <clears throat> वह लाल रंग वाला वो ब्रैक्ट आपने देखा होगा। तो usually spadix with woody spathe which opens by two valve. Spadix may have sessile और pedicellate flower, simple racemose. अब बोरेसस में रेसिमोज हो जाएगा और कंपाउंड रेसिमोज कोकस में हो जाएगा और ब्रांच पैनिकल डाइमेनोरॉप्स में होगा। तो इस प्रकार वेरिएशन भी हैं, पर आपके दिमाग में बस स्पैडिक्स रहना चाहिए। फ्लावर is sessile और shortly pedicellate, bracteate, mostly unisexual. Phoenix, अब फोइनिक्स से आपको याद आना चाहिए कि फोइनिक्स डैक्टिलीफेरा और या फोइनिक्स सिल्वेस्ट्रिस में फोइनिक्स डैक्टिलीफेरा पर ध्यान दीजिए, या डेट palm, Khajur, ठीक है। इसमें यूनिसेक्सुअल फ्लावर होंगे, पर बाइसेक्सुअल होते हैं लाइविंगस्टोनिया में। एक्टिनोमार्फिक होता है, इनकम्प्लीट होता है, कंप्लीट भी हो सकता है। जब यूनिसेक्सुअल है तो देखिए इनकम्प्लीट फ्लावर हो गया, और जब बाइसेक्सुअल का आप एग्जाम्पल लीजिएगा तो वो कंप्लीट हो जाएगा, चारों वर्ल उसमें हो जाएंगे। हाइपोगाइनस, ट्राइमेरस, तीन तीन के फॉर्म में पाए जाएंगे अधिकतर पार्ट। अब ट्राइकार्पेलरी होगा ही, स्टेमन तीन या छः, टेपल्स में भी तीन तीन के दो रो, तो इस प्रकार से तीन के गुणक में होते हैं तो उसे ट्राइमेरस कहते हैं। Flowers are of small size and produced in large number, छोटे फ्लावर और लार्ज नंबर में होते हैं। प्लांट में भी मोनोसियस और डायोसियस, मोनोसियस और डायोसियस दोनों हो सकता है। पेरियंथ मोनोकाट में जब हम लोग आते हैं तो कैलिक्स कोरोला का विभेदन खत्म होता है, कैलिक्स कोरोला का शब्द का इस्तेमाल नहीं करते हैं, पेरियंथ का इस्तेमाल करते हैं। और पेरियंथ जो वर्ल है इसका यूनिट जो है उसको टेपल के नाम से जानते हैं। तो सिक्स टेपल्स, टेपल कितने हैं? Six. In two whorl of three each, दो घेरे में पाए जाएंगे, प्रत्येक घेरा में तीन तीन रहेंगे। पॉलीफिलस और highly connate at base. Perianth lobes tough, persistent, coriaceous, leathery और फ्लेसी। एस्टिवेशन इनमें वाल्वेट भी हो सकता है और इम्ब्रिकेट भी हो सकता है। वाइट हो सकते हैं या पेटल वाइट रहेंगे। अब आइए एंड्रोसियम के बारे में देखा जाए। इन मेल और हर्मोफ्रोडाइट, हर्मोफ्रोडाइट में है तो उसमें भी एंड्रोसियम होगा, और अदरवाइज मेल प्लांट जो है उसमें होगा ही। Khajur हमने बताया है, फोएनिक्स डैक्टिलिफेरा, ठीक है ना, जो कि यूनिसेक्सुअल होगा तो उसका मेल फ्लावर होगा उसमें एंड्रोसियम होगा, और दो, दूसरे के बाइसेक्सुअल फ्लावर होंगे उसमें भी एंड्रोसियम होगा। तो they are six in number, कितने होंगे? छः होंगे। Two whorl of three each, दो घेरे में तीन तीन स्टेमन पाए जाएंगे। अब पॉलीएंड्रस, सब अलग अलग होंगे, कहीं कोई जुड़ाव नहीं। Staminate, staminode may be present in the female flower, पर यदि वही मेल फ्लावर के बजाय फीमेल फ्लावर देखिएगा तो उसमें स्टेमन तो होंगे नहीं, पर स्टेमन रूडिमेंट्री के रूप में रिड्यूस्ड स्टेमिनोड कहा जाता है, स्टार से दिखाया जाता है, ये वहाँ पर हो सकता है।
एंथर वर्सेटाइल, डाइथिकस, बेसीफिक्स्ड और डॉर्सीफिक्स्ड दोनों कंडीशन हो सकते हैं। इंट्रोज होता है, facing towards ovary, filament short होते हैं और डिस्टिंक्ट होते हैं। अब इसके गाइनोसियम पे विचार करिए। इन फीमेल और हर्मोफ्रोडाइट फ्लावर उसी तरह से हर्मोफ्रोडाइट है तो उसमें भी गाइनोसियम होगा और यदि फीमेल फ्लावर है तो उसमें होगा ही होगा। थ्री कार्पेल, कार्पेल कितने होते हैं? तीन होते हैं। एपोकार्पस और सिनकार्पस ये वेरिएशन है, एपोकार्पस भी हो सकता है, सिनकार्पस भी। ओवेरी में सुपीरियर होता है और यह ट्राइलाकुलर होता है, ओवेरी के अंदर तीन लाक्यूल होंगे, एक्जाइल इसका प्लेसेंटेशन होता है। अब देखिए यहाँ मेल फ्लावर एक दिया हुआ है और एक फीमेल फ्लावर दिया गया है। और अब मेल फ्लावर पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। एक्चुअली एक बात आप लोग जान लीजिए कि टेक्स्ट से आप चित्र बना सकते हैं, डिस्क्रिप्शन से आप चित्र बना सकते हैं, फ्लोरल डायग्राम। अब फ्लोरल डायग्राम से काफ़ी कुछ टेक्स्ट भी लिख सकते हैं। ये फ्लोरल डायग्राम देखिए, जैसे देखिए अभी मैं कुछ नहीं जानता, पर इसके फ्लोरल डायग्राम को देखिए, उसको देख के मैं इसको बोल रहा हूँ। तो देखिए वो मदर एक्सिस का ऊपर में निशान लगा हुआ है, यह एक्टिनोमार्फिक है और इसमें पेरियंथ होता है मोनोकाट में, आप जानते ही हैं। तो इसके दो वर्ल में पाया जा रहा है, प्रत्येक में तीन तीन है, हरा वाला तीन, लाल वाला तीन। इसमें एस्टिवेशन वाल्वेट और इम्ब्रिकेट हो सकता है, उधर बोले थे। देखिए जो बाहरी लेयर है उसमें तीन यूनिट, तीन टेपल्स लगे हुए हैं और तीनों के दोनों किनारे एक दूसरे के बराबर हैं, इसका मतलब यह वाल्वेट है। ठीक है, अब इसी के अंदर चले जाइए, अंदर वाले को घेरे को देखिए तो यहाँ पर जो बना है वह ट्विस्टेड है, वेरिएशन में ऐसा हो सकता है। ठीक है, इसमें देखने से एक एक किनारा ऊपर नीचे सबका लग रहा है, परंतु यदि ये इम्ब्रिकेट होगा तो बताइए क्या होगा, एक का दोनों किनारा नीचे होगा, एक का दोनों किनारा ऊपर होगा और तब एक ऊपर नीचे। उसके अंदर में जाइए तो देखिए यहाँ पर स्टेमन पाए जा रहे हैं और यह तीन अंदर में और तीन बाहरी घेरे में, दो घेरे में है, सब के सब यहाँ फ्री हैं। और यह स्टेमन डाइथिकस है, यह दिखाई दे रहा है, दो दानेदार है। और यह फेसिंग टुवर्ड्स द गाइनोसियम जो सेंट्रल पॉइंट बना हुआ है, तो इसका मतलब यह है कि ये इंट्रोज भी है। ठीक है, इसमें ब्रैक्ट भी होता है, यहाँ पर नहीं दिया हुआ है। अब ये देखिए फीमेल फ्लावर है। अब यहाँ पे डायरेक्ट अंदर में देखिए tricarpellary, syncarpous, perianth three plus three, stamen शून्य जीरो, फीमेल फ्लावर पे फीमेल फ्लावर का निशान गोली के नीचे प्लस। तो ये इसका फ्लोरल डायग्राम था और फार्मूला। अब देखिए इसका आर्थिक महत्व। The pith of Metroxylon rumphii yields sago of commerce. ठीक है, साबूदाना, सागो। आप यह जान लें कि यह साइकस से भी मिलता है और इसीलिए साइकस को भी सागो palm कहते हैं। वह जिम्नोस्पर्म है। और मेट्रॉक्सिलोन रोम्फी ये क्या है? एंजियोस्पर्म है। अब देखिए the sap of Borassus flabellifer, the sap of Borassus flabellifer yields a sugar, cut mark के जो ताड़ी एकत्रित किया जाता है, which on fermentation gives alcoholic drink. ठीक है ना, अल्कोहलिक ड्रिंक का सबस्टिट्यूट है, ताड़ी के नाम से जानते हैं इसे। Fruits of Phoenix dactylifera are very delicious and eaten throughout the Arab world. बताया हूँ Khajur के बारे में आपको। The nuts of Areca catechu serve as astringent and used with betel leaves. पान जो खाते हैं उसमें सुपारी का दाना काट के डाला गया रहता है। The milk of Cocos nucifera, nariyal का, मेक्स ए रिफ्रेशिंग ड्रिंक, डाब के नाम से जानते हैं। देखिए कच्चे नारियल को लोग पीते हैं। Endosperm is eaten raw and stored when dry. Medicinal importance. Tender leaves of Calamus travancoricus are given in biliousness, worms and dyspepsia.
Mesocarp fibres, mesocarp of the drupe of coconut are extremely used for stuffing pillow and sofa sets. जिस सोफे पे बैठे हैं उसके अंदर का जो फिलिंग मटेरियल है यह होता है मीजोकार्प। कोको नारियल के फ्रूट के जो मीजोकार्प है, रेशेदार संरचना है ऊपरी छिलका के अंदर, वह फिलिंग का काम करता है। अच्छा, सरकारी बसेज और रेलवे कोच के जो स्लीपर के जो गद्दा बना रहता है उसमें भी यही लगा रहता है। The cane of commerce is obtained from Calamus tenuis and Calamus rotang and are used for making mats, baskets and other furniture. Palmyra fibre Borassus से प्राप्त होगा, जो कि ब्रश एंड ब्रूम बनाने के काम आता है। Wax is obtained from Copernicia cerifera and Ceroxylon andicola. The wax is used for making gramophone records, candles and models. Coconut oil is obtained from the Cocos nucifera and is used as hair oil in soap industry and also in cooking. और तब कुछ ओर्नामेंटल प्लांट्स हैं, रोस्टोनिया रिगेला रेजिया या रॉयल palm है, और कॉरिफा इलाटा तालीपॉट प्लाम palm. तो इस प्रकार से मैं बताया कि palm अपने, अ, ग्रेसफुल अपीयरेंस के कारण कि बड़ा स्टेम जगह कम घेरता है और क्राउन ऑफ फॉलिएज शीर्ष पर पाए जाते हैं। आप मोहद्दीपुर वाले रास्ते में देखिएगा, मोहद्दीपुर से सर्किट हाउस जब जाएंगे तब we park का जो एरिया है वहाँ पर तमाम बैठे रहते हैं, सब दसियों प्रकार के palm आपको दिखाएंगे और सब की अलग ब्यूटी होगी। यह फुर्सत पाके लोगों को देखना चाहिए और उनके बोटेनिकल नेम सर्च आउट करने चाहिए। Affinities of ARECACEAE. Rendle placed the family together with the Araceae and Spadiceae Florae due to unisexual flower and occurrence of spadix. Hutchinson 1959 traces the origin of palm from Liliflorian stock directly from the Liliaceae through Dracaena cordyline. Erdtman also reports similar pollen structure of palm and Dracaena. Palmaceae is closely related to Liliaceae in palm-like habit of Yucca, Dracaena of Liliaceae and perianth segment.
Stamens in two whorl, tricarpellary, syncarpous ovary and structure of pollen grain. तो इस तरह से अब देखिए यूका एक नाम लिया, ये यूका palm के नाम से मिलता है जो कि लिलियसी में पाया जाता है। palm की के बहुत मज़ेदार कहानी है कि इसमें अपने ARECACEAE family के तो palm होते ही हैं अधिकतर, पर दूसरे लोगों में भी palm शब्द जोड़ दिया गया है जहाँ देखने में वो उसी प्रकार का ग्रेसफुलनेस नज़र आता है। अच्छा, आप बनाना का पौधा पेड़ देखिए, इसमें क्या होता है, यह भी इसका स्टेम वैसे ही रहेगा, स्यूडो स्टेम, और ऊपर से लीफ निकलेंगे, क्राउन ऑफ लीफ, तो इसको बनाना palm कह देते हैं। साइकस आपने देखा है, एक गांठ है, उससे क्राउन ऑफ लीफ थोड़ा बड़ा होगा तो उसका स्टेम तो बन जाएगा, पर अलग-अलग जगह से लीफ नहीं आएंगे, कोई ब्रांचिंग नहीं होगी, सीधे शीर्ष पर ही क्राउन ऑफ लीफ पाया जाएगा, तो उसका नाम सागो palm रख दिया गया। तो मित्रों, ये इतने ये डिस्क्रिप्शन है family ARECACEAE का, और यह ध्यान रहे कि ये दस कुल आपके सिलेबस में है जो फुल डिटेल के साथ पढ़ा जाता है और पढ़ना ही है। एक तो अनिवार्य है, और कभी-कभी या अधिकतर जब आप अनसॉल्व देखिएगा तो अथवा करके दो family वहाँ रखा जाता है। सवाल आपका एक ही बनेगा, जैसे ARECACEAE एंड कुक और कुकुरबिटेसी, तो एक आपको ऑप्शन वहीं पर मिला रहता है। तो एक सवाल तो ये पक्का है, लॉन्ग क्वेश्चन, ठीक है, और उसमें इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस भी, बोटेनिकल नेम भी, और इंट्रोडक्शन और जड़ से लेके आप चलिएगा जैसे इसमें बताया गया है, और यह फुल क्वेश्चन में इस, इस दस family में से हर साल एक दो family वहाँ रहता है, अथवा कह के दो family वहाँ रहता है। अब कुछ प्रश्नों का आपको जवाब देना है, ठीक है। तो आप पहले तो डेट palm का बोटेनिकल नेम बताइए, ये आपके लिए पहला सवाल हो गया। दूसरा सवाल ये है कि name the plant from which wax is obtained, wax किस प्लांट से मिलता है। तीसरा है कि give the name of botanical bottle palm, botanical name of the bottle palm जो अपने कॉलेज में लगे हुए हैं ढेर सारे। ये तीन सवाल हुए हैं। और आप एक कोकोनट का भी इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस आप लिखें, छोटा में लिखें कोकोनट का इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस। ये इकोनॉमिक बॉटनी भी आपका ये अलग से भी पढ़ा जाता है। और एक सवाल स्पैडिक्स इन्फ्लोरेंस के बारे में दो तीन लाइन लिख दें। ये पांच सवाल का आप जवाब लिखें। स्पैडिक्स बहुत महत्वपूर्ण इन्फ्लोरेसेंस है और इसके साथ पोएसी इसके पहले पढ़ाए थे, आपके इलेक्शन के दिन का है तो उसको पहले पढ़ा लिया था जिस रोज मूल्यांकन वगैरह था अपने यहाँ, तो उस रोज़ पढ़ाई का काम हुआ था तो उसमें पोएसी को कवर कर लिया था। और इस ARECACEAE के साथ आपका ये दस family की स्टोरी एंड हुई, जिसका फुल डिटेल पढ़ा जाता है। अब आगे में हम लोग जो family पढ़ेंगे उन सबों के डायग्नोस्टिक कैरेक्टर ही सिर्फ उसमें पढ़ना रहता है। तो धन्यवाद दोस्तों, आप लोग लाइक करिए, शेयर करिए। यह बड़ी निराशाजनक है और मैं इस बात से हैरान हूँ कि ये व्यूज आपका घट रहा है। इसका मतलब आप लोग पढ़ाई से विमुख हो रहे हैं और यदि सही में इसका कुछ कारण है तो वो कारण आपको मुझे बताना चाहिए। कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिए, मैं उस पर तत्काल जवाब भी दूंगा और उसके अनुरूप ही सुधार भी कर लूँगा। धन्यवाद।